Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ज्वाइन इंडियन नेवी की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में और इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ज्वाइन इंडियन नेवी में जो नोटिफिकेशन आपकी जारी की गई है, इससे रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर। इसका लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड किया गया है। तो फ्रेंड्स, Jobrasta डॉट कॉम पर आने के बाद आपको यहाँ पर जो नोटिफिकेशन देखने को मिलेगी, ये है आपके Indian Navy Agniveer MR recruitment 2022 notification से रिलेटेड। और इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स डीएपी की वेबसाइट पर जारी हो गया है। अभी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको इसका अपडेट देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि अभी सबसे पहले जो नेवी की नोटिफिकेशन जारी होती है ये आपके डीएवीपी की वेबसाइट पर जारी होती हैं। तो Jobrasta डॉट कॉम पर आपको फ्रेंड्स इसका जो पीडीएफ है वो आपको मिल जाएगा, साथ में आप इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस को भी चेकआउट कर सकते हैं। बात करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर नेवी की वैकेंसी जो कि एमआर रिक्रूटमेंट के लिए जारी की गई है, इसकी ऑफिशियल डिटेल्स के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो सबसे पहले फ्रेंड्स ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है इंडियन नेवी का, जिसमें सबसे पहले आपसे कहा गया है हर काम देश के नाम, Indian Navy invites online application form unmarried male and unmarried female candidate. तो दोनों ही कैंडिडेट एलिजिबल है, मेल एंड फीमेल दोनों ही, जो कि अग्निवीर एमआर के लिए जीरो वन स्लैश दो हज़ार बाईस बैच के लिए ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जैसा मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में कहा कि ये जो नोटिफिकेशन है ये डीएवीपी की वेबसाइट पर जारी हुआ है, अभी आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को नहीं मिलेगा। अभी सिर्फ आप नोटिफिकेशन को वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। बात करते हैं अब इसकी वैकेंसीज की डिटेल की। तो सबसे पहले फ्रेंड्स देखिए, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है ये इनवाइट किए गए हैं unmarried male and unmarried female candidate से, जो कि एलिजिबल है एमआर पोस्ट के लिए जीरो वन स्लैश दो हज़ार बाईस बैच के लिए, और ये आपका दिसंबर बाईस का बैच रहेगा। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो है वो बहुत कम रखी गई है, पर दो सौ वैकेंसीज यहाँ जारी की गई हैं। अब दो सौ में भी आपके यहाँ पर चालीस वैकेंसी जो है वो फीमेल कैंडिडेट के लिए हैं, मतलब एक सौ साठ वैकेंसीज हैं मेल कैंडिडेट के लिए, चालीस हैं फीमेल के लिए। ओवरऑल दो सौ वैकेंसीज यहाँ पर आपकी रहेंगी। अगर आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं, आप एलिजिबल हैं, तो ही आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बात करें अगर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो एमआर की जो वैकेंसी होती है इसके लिए मैट्रिकुलेशन पास आउट आपसे मांगा जाता है। मैट्रिकुलेशन का मतलब यहाँ पर है दसवीं क्लास पास आउट अगर आप हैं, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। जैसा आपने देखा होगा पहले के वीडियोस में, उसमें मैंने आपको बताया था कि इंडियन नेवी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस मैंने आपको बताई थी, जिसका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा Jobrasta डॉट कॉम पर भी मिल जाएगा। साथ में मैंने कमेंट भी पिन किया हुआ है, आप वहां पर जाकर भी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को चेक कर सकते हैं। एज लिमिट यहाँ पर क्या रखी गई है तो 1 दिसंबर 1999 से 31 मई 2005 के बीच आपका जन्म होना चाहिए। या तो आपका जन्म इस डेट पर हुआ हो या इन डेट के बीच में हुआ हो तो ही आप एप्लीकेबल हैं अप्लाई करने के लिए। और यहाँ पर कोई भी एज रिलैक्सेशन नहीं मिलता रिजर्व कैंडिडेट को, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। 1 दिसंबर 1999 से 31 मई 2005 के बीच आपका जन्म होना ज़रूरी है। जॉब स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर देखिए एमआर शेफ, एमआर स्टीवर्ड और एमआर हाइजीनिस्ट की वैकेंसीज आपकी रहती है। इसकी जानकारी फ्रेंड्स ज्वाइन इंडियन नेवी की वेबसाइट पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जॉब स्पेसिफिकेशन क्या है, इस पोस्ट पर रहते हुए आपको क्या काम करना होगा। अब बात करें अगर एमआर शेफ की तो यहाँ पर आपको प्रिपेयर करना होगा मेनू जो कि फूड के लिए रहेगा और ये वेजिटेरियन एंड नॉन वेजिटेरियन दोनों ही तरह के आपके फूड यहाँ पर रहेंगे। स्टीवर्ड की जो वैकेंसी है इसमें आपको सर्विंग करना होगा, ऑफिसर मेस में या फिर हाउसकीपिंग करनी होगी, फंड्स के अकाउंट कर, अकाउंटिंग करनी होगी, वाइन एंड स्टोर्स को आपको यहाँ पर संभालना होगा, मेनूज का प्रिपरेशन करना होगा, ये आपको काम करना होता है। अगर आप हाइजीनिस्ट के लिए जाते हैं तो यहाँ पर देखिए हाइजीनिस्ट का जो काम है वॉशरूम में या जो अदर एरियाज होंगे वहाँ पर आपको हाइजीन आपको संभालना होगा, उसका काम आपको करना होगा हाइजीनिस्ट में। तो ये इसकी जॉब प्रोफाइल होती है और इसके अकॉर्डिंग ही आपको जॉब करनी होती है। तो शॉर्ट में आपको जानकारी जॉब से रिलेटेड भी यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स मैरिटल स्टेटस की बात करें तो क्योंकि यहाँ पर एप्लीकेबल ही अनमैरिड कैंडिडेट हैं, तो अगर आपकी मैरिज हो गई है तो आप इसमें वैसे ही एप्लीकेबल नहीं होते। तो unmarried male and unmarried female candidate he eligible यहाँ पर रहेंगी। टर्म्स एंड कंडीशन में फ्रेंड्स सबसे पहले है ड्यूरेशन ऑफ सर्विस। अब जैसा आपको पता होगा क्योंकि जो वैकेंसी है वो अग्निवीर के अंतर्गत आती है, अग्निपथ स्कीम के अंतर्गत आती है, तो यहाँ पर जो आपकी जॉब रहेगी वो फोर इयर्स की रहेगी और जितने भी कैंडिडेट सेलेक्टेड होंगे उनके 25% कैंडिडेट को ही रेगुलर सर्विस यहाँ पर ले सकते हैं, बाकी कैंडिडेट को यहाँ पर बाहर कर दिया जाएगा। लीव आपकी थर्टी डेज की रहेगी जो कि पर ईयर आपकी रहती है। पे अलाउंस की बात करें तो जो पैकेज है वो तीस हज़ार रुपये पर मंथ आपका यहाँ पर रहेगा। इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए एक टेबल दी गई है, first year, second year, third year, fourth year आपका क्या सैलरी रहेगा और कटने के बाद बाई हैंड आपके आपके हाथ में कितना सैलरी आएगी इन हैंड वो आपको यहाँ पर दी गई है। बाद में जो सेवानिधि होगी उसके अंतर्गत आपको ग्यारह पॉइंट सेवन टू लैक्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। साथ में लाइफ इंश्योरेंस कवर, आपके जो डेथ कंपनसेशन है या डिसेबिलिटी कंपनसेशन है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपको कहा गया है रेगुलर कैडर के लिए तो 25% कैंडिडेट को ही यहाँ पर रेगुलर सर्विस दी जाएगी, जो भी सेलेक्टेड कैंडिडेट यहाँ पर होंगे। इसके बाद नीचे फ्रेंड्स आपको यहाँ पर दिया गया है देखिए सिलेक्शन प्रोसेस, तो शॉर्ट लिस्टिंग कैसे होगी। तो सबसे पहले जो भी कैंडिडेट यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करेगा और फॉर्म को फिल करेगा उनके फ्रेंड्स परसेंटेज की बेसिस पर जो एग्रीगेट परसेंटेज होगी आपकी ओवरऑल परसेंटेज होगी टेंथ की, उसके बेसिस पर आपको शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा।
उसके बेसिस पर फ्रेंड्स जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड होंगे वो होंगे फोर टाइम्स, मतलब जो सीट आपकी दी गई है 200 उसकी फोर टाइम्स मतलब 800 कैंडिडेट को यहाँ पर शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा, उनको ही कॉल लेटर इशू यहाँ पर किया जाएगा। और उसके बाद आपका रिटन एग्जाम होगा और उसके बाद आपका पीएफटी होगा और उसके बाद आपका इसमें फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर जो फिजिकल टेस्ट या पीएफटी है, इसमें देखिए मेल कैंडिडेट के लिए यहाँ पर 1.6 किलोमीटर की रनिंग है साढ़े छः मिनट में, फीमेल कैंडिडेट के लिए 8 मिनट में आपको ये कंप्लीट करनी होगी। उठक बैठक मेल कैंडिडेट के लिए 20 है, फीमेल के लिए 15 है, पुशअप मेल कैंडिडेट के लिए 12 है और जो बेंट नी आपका सिटअप्स होगा वो फ्रेंड्स फीमेल कैंडिडेट के लिए आपका 10 यहाँ पर आपको करना होगा। इसके बाद ही आपका यहाँ पर जो है आगे की जो प्रोसेस है उसमें आप भाग ले सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अग्निवीर एमआर के लिए आपको देखिए रिटन एग्जाम बताया गया है। तो यहाँ पर देखिए जो क्वेश्चन पेपर होगा वो इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में होगा। ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर आपका होगा और इसमें जो पेपर होगा वो दो सेक्शन में डिवाइड होगा। पहला सेक्शन है आपके साइंस एंड मैथ का और जनरल अवेयरनेस का। तो ये फ्रेंड्स सेक्शन आपके रहेंगे और ये टेंथ लेवल के होंगे और सिलेबस जो है वो आप डाउनलोड सेक्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। ड्यूरेशन एग्जाम की आपकी थर्टी मिनट्स की रहेगी। तो ये आपका सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पर रहता है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो मेरिट लिस्ट है वो आपकी तैयार हो जाएगी, उसके बेसिस पर ही आपका इसमें फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। मिनिमम जो हाइट है वो 157 सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट और 152 सेंटीमीटर फीमेल कैंडिडेट आपकी यहाँ पर रहेगी। तो इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो साइड में आपको जो जानकारी दी गई है ये आपके विजुअल स्टैंडर्ड की दी गई है। इसके बाद ट्रेनिंग जो है वो दिसंबर 2022 आईएनएस चिल्का उड़ीसा में होगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर दिया गया है जो कॉल लेटर है वो आपको ऑनलाइन ही जारी किए जाएंगे, ऑनलाइन ही आपको डाउनलोड करना होगा। मेरिट लिस्ट जो जारी होगी यहाँ पर वो नवंबर 2022 में होने वाली है। और इसके बाद आपका जो फॉर्म है वो आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, कब से अप्लाई कर सकते हैं, उसकी डेट आपको मिल जाएगी how to apply section में। तो फॉर्म यहाँ पर आपकी 25 जुलाई 2022 से 30 जुलाई 2022 तक आप इसमें भर पाएंगे। 30 जुलाई को आपका फॉर्म 25 जुलाई को आपका फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा और 30 जुलाई को आपका फॉर्म ये कंप्लीट हो जाएगा। फीस यहाँ पर कोई भी नहीं है, कोई भी एप्लीकेशन फीस आपको पे नहीं करनी है, पर आप सीएससी के माध्यम से या फिर किसी शॉप के माध्यम से फिल करते हैं तो आपको वहाँ पर जो भी उनकी फीस है वो आपको देनी होगी। अगर आप खुद भरते हैं फॉर्म को तो उसके लिए आपको कोई भी फीस देने की जरूरत नहीं है। कैसे अप्लाई करना है उसका प्रोसेस हम आपको बताएंगे अलग से एक वीडियो में, जैसे ही इसका लिंक एक्टिवेट होगा। अभी के लिए आप अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने की जो जानकारी है या उसका जो वीडियो है वो मैंने आपको पहले ही अवेलेबल करा दिया है। और ये ध्यान रखिएगा लास्ट डेट इसकी 30 जुलाई 2022 आपकी रहेगी। और ये जो नोटिफिकेशन है ये आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर Jobrasta डॉट कॉम पर चेक कर सकते हैं। तो अभी फ्रेंड्स यहाँ पर वेट था इंडियन नेवी की अग्निवीर एमआर रिक्रूटमेंट का, जिसका नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी कर दिया गया है। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो इसके लिए friends like subscribe and share जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.